Hi friends, this is Prashant from Academics for CSE. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ छियासठवीं बीपीएससी मुख्य परीक्षा के मद्देनज़र जीएस पेपर टू सेक्शन थ्री यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टॉपिक आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। आज का हमारा टॉपिक होगा ग्लोबल वार्मिंग। हमने आज मॉर्निंग में टेलीग्राम ग्रुप में आप सबों को इन्फॉर्म कर दिया था कि आज मैं ग्लोबल वार्मिंग टॉपिक पर डिस्कशन करूंगा, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी इस टॉपिक को काफ़ी अच्छे तरीके से आप लोगों ने अध्ययन कर लिया होगा। तो आइए मॉडल आंसर को शुरू करते हैं। प्रश्न है, ग्लोबल वार्मिंग क्या है, ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव पर चर्चा करें और इसके प्रभाव को कम करने के लिए भारत सरकार के द्वारा क्या-क्या कार्य किए जा रहे हैं या फिर इसके प्रभाव को कम करने के लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं उसमें भारत सरकार का क्या कंट्रीब्यूशन है। यह आज का हमारा मॉडल आंसर का आज का हमारा यह प्रश्न है। तो अगर ग्लोबल वार्मिंग से संबंधित प्रश्न भी आते हैं तो प्रश्न भी यही रहेगा, सामान्यतः प्रश्न यही रहेंगे कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है, इसके प्रभाव पर चर्चा करें, भारत सरकार द्वारा क्या-क्या इनिशिएटिव उठाए गए हैं, वैश्विक स्तर पर क्या-क्या कार्य किए जा रहे हैं और संक्षेप में आपको बिहार सरकार के द्वारा क्या-क्या इनिशिएटिव उठाए गए हैं इस संदर्भ में इसकी भी जानकारी आपको रखनी है। तो यह साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंतर्गत यह यूनिट आएगा, इसे आप लोग ध्यान रखिए। तो सबसे पहले इसे इंट्रोडक्शन देना है। तो इंट्रोडक्शन में पहला लाइन हमने लिखा है कि ग्लोबल वार्मिंग एक प्रमुख वैश्विक समस्या है। चूँकि इंट्रोडक्शन में आपको स्टार्ट करने के लिए एक पंक्ति, जैसे अगर गरीबी से संबंधित प्रश्न आए, बेरोजगारी से संबंधित प्रश्न आए, आतंकवाद से संबंधित प्रश्न आए या फिर ग्लोबल वार्मिंग से संबंधित प्रश्न आए, तो आप पहला लाइन से आप इसे शुरुआत कर सकते हैं कि गरीबी एक वैश्विक समस्या है, भूखमरी वैश्विक समस्या है, आतंकवाद एक वैश्विक समस्या है, इस टाइप से। तो यहाँ हमने लिखा है कि global warming sorry global warming एक प्रमुख वैश्विक समस्या है। अब डायरेक्ट प्रश्न पर आते हैं कि क्या है global warming, what is global warming. तो पृथ्वी पर औसत तापमान में असामान्य रूप से वृद्धि की स्थिति ग्लोबल वार्मिंग कहलाती है। यानी कि पृथ्वी पर टेम्परेचर में ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को अगर मिलता है तो वह ग्लोबल वार्मिंग की स्थिति होती है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो उत्तरदायी कारक है उसमें ग्रीन हाउस प्रभाव की महत्वपूर्ण भूमिका है और ग्रीन हाउस गैस जो है वह मुख्यतः सी ओ टू है। ठीक है, इसके बाद हमने लिखा है, चूंकि यहाँ पर प्रश्न था कि इसके प्रभाव की चर्चा करें और भारत सरकार द्वारा क्या प्रयास किए जा रहे हैं, तो इंट्रोडक्शन में अंदर आंसर में आप क्या-क्या लिखने जा रहे हैं इसकी ब्रीफ जानकारी वहाँ पर देनी होती है। इंट्रोडक्शन से यह स्पष्ट रूप से झलकनी चाहिए कि आपके आंसर में क्या-क्या शामिल होगा। इसलिए हमने लिखा है यहाँ पर कि इसका पृथ्वी पर आर्थिक, पारिस्थितिकीय, पर्यावरणीय, मानवीय आदि प्रभाव पड़ा है। भारत सहित विश्व के सभी देश इस समस्या को दूर करने की दिशा में कार्य कर रहे हैं। ठीक है, हमने यहाँ पर ग्रीन हाउस गैस का यहाँ पर क्यों ग्लोबल वार्मिंग की समस्या उभर रही है इसका संक्षेप में कारण दिया। चूँकि यहाँ पर प्रश्न में कारण नहीं पूछा गया, लेकिन दो या तीन लाइन आप कारण लिख दें तो एग्जामिनर के माइंड में स्पष्ट हो जाएगा कि जो परीक्षार्थी है उसके पास इन सभी मुद्दों की जानकारी है। इसीलिए हमने ब्रीफ में यहाँ पर दिया है कि ग्रीन हाउस गैसों में निरंतर वृद्धि के कारण ग्लोबल वार्मिंग की समस्या बढ़ रही है, यानी कि इसका कारण जो है वह ग्रीन हाउस गैस में वृद्धि ग्लोबल वार्मिंग का सबसे प्रमुख कारण है। इसके प्रमुख कारणों में जैविक ईंधन का प्रत्यक्ष दहन, मोटर वाहन व कारखानों से उत्सर्जन, तापीय विद्युत ऊर्जा केंद्र, उद्योगों का विस्तार व वृक्षारोपण में सॉरी वृक्षारोपण में कमी आदि इसकी प्रमुख समस्या है। यानी कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए ये सभी कारण जो हैं वह ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेवार हैं और इसके कारण ग्लोबल वार्मिंग की समस्या बढ़ रही है और पर्यावरणीय असंतुलन की स्थिति उत्पन्न हो रही है। ठीक है, तो हमने संक्षेप में बताया यहाँ पर कि ग्लोबल वार्मिंग के क्या कारण हैं। अब यहाँ यहाँ पर हमने आईपीसीसी की रिपोर्ट दिया, चूँकि ये रिपोर्ट हाल ही में जारी हुई है और प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर इसकी रिपोर्ट जारी होती है, तो आपको यह जानकारी रखनी होगी कि लेटेस्ट रिपोर्ट कौन सी है और इससे संबंधित जो भी रिपोर्ट है वो आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो अक्टूबर 2018 में जारी किए गए आईपीसीसी की रिपोर्ट में कहा गया है। अब प्रश्न उठ रहा होगा कि अभी 2021 चल रहा है और यह रिपोर्ट 2018 का है, तो चूंकि प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर आईपीसीसी के द्वारा रिपोर्ट जारी की जाती है तो लेटेस्ट जो रिपोर्ट होगी उसे डालना होगा। तो लेटेस्ट रिपोर्ट 2018 का है। इस रिपोर्ट में कहा गया था कि पूर्व औद्योगिक युग में, पूर्व औद्योगिक युग मतलब जब 1600 अब इंग्लैंड में जो औद्योगिक क्रांति हुई थी सोलह सौ अठासी ईस्वी में, उसके पूर्व का समय, तो पूर्व औद्योगिक युग के नाम से वह जाना जाता है। तो पूर्व औद्योगिक युग के तुलना में 1.2 डिग्री सेल्सियस की तापमान में वृद्धि हुई है, यानी कि 1688 से पहले का जो समय था उस समय और अभी 2020 का दशक देखें, दो हज़ार 2020 का दशक देखें तो इसके बीच में 1.2 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर की वृद्धि हुई है। अगर उत्सर्जन की वर्तमान दर यही कायम रहती है तो 2030 से दो हज़ार बावन की मध्य तक देखेंगे तो 1.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इतनी तापमान वृद्धि कर जाएगी। तो आने वाले समय में इसके कई दुष्परिणाम देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो यह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि 1.5 डिग्री टेम्परेचर की वृद्धि अपने आप में काफ़ी मायने रखता है। तो यह आईपीसीसी की रिपोर्ट कह रही है कि ग्लोबल वार्मिंग को लेकर ऐसी सिचुएशन उभर सकती है।
अब प्रश्न जो था वह था कि यह क्या है ग्लोबल वार्मिंग, वह अपने हमने ऊपर समझ लिया। ग्लोबल वार्मिंग क्या है, इसके डेफिनेशन को देखा और लेटेस्ट रिपोर्ट को हमने संक्षेप में देखा। अब देखते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग का क्या प्रभाव पड़ता है। तो ग्लोबल वार्मिंग का <coughs> सॉरी ग्लोबल वार्मिंग का विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग प्रभाव पड़ता है। जैसे हमने यहाँ पर सबसे पहले लिखा है पारिस्थितिकीय प्रभाव, यानी कि पर्यावरण के क्षेत्र में क्या प्रभाव पड़ेगा। तो पर्यावरण के क्षेत्र में प्रवाल विरंजन की स्थिति उत्पन्न होगी, समुद्री जीव जो हैं उन्हें भोजन की संकट उत्पन्न होगा और ऐसी स्थिति में समुद्री जैव विविधता जो है वह असंतुलित होगा। दूसरा है मरुस्थलीकरण में वृद्धि। क्यों होगा मरुस्थलीकरण में वृद्धि? क्योंकि अगर ग्लोबल वार्मिंग की स्थिति होगी तो वर्षा का जो औसत वर्षा जो होती है उसमें कमी देखने को मिलेगी और जब वर्षा में कमी आएगी तो मरुस्थलीकरण की स्थिति उत्पन्न होगी, अनाज उत्पादन पर इसका असर पड़ेगा और कहीं ना कहीं यह हमारे समाज पर कुपोषण, गरीबी, भूखमरी जैसी चुनौतियों को उत्पन्न करेगी। वृक्षावरण में कमी, वृक्षावरण में कमी हो रही है और कहीं ना कहीं यह देखा जाए तो इससे हमारा जो पर्यावरण है वह असंतुलित भी हो रहा है। ओजोन क्षरण होगा, ओजोन क्षरण होने से क्या होगा तो इसका प्रभाव पड़ेगा कि जो ओजोन से निकलने वाली पराबैंगनी विकिरण है वह सीधे हमारे पृथ्वी तक प्रत्यक्ष रूप से पहुँचने लगेगी और इससे है ना स्किन डिजीज जैसी कई बीमारियाँ उत्पन्न होने लगेगी। सागर में अम्लीयता की वृद्धि भी होगी। तो यह था कहीं ना कहीं यह पारिस्थितिकीय प्रभाव ग्लोबल वार्मिंग का। ग्लोबल ग्लोबल वार्मिंग का विभिन्न क्षेत्रों में प्रभाव पड़ा है। पारिस्थितिकी के अलावा अगर देखें तो आर्थिक प्रभाव महत्वपूर्ण है। जीडीपी में कमी देखने को मिलेगी। अब संरचनात्मक निवेश में कमी आएगी। अगर ग्लोबल वार्मिंग की समस्या उत्पन्न होगी, गरीबी, भूखमरी जैसी चुनौतियाँ उत्पन्न होगी, स्वास्थ्य पर लोगों का प्रतिकूल रूप से प्रभाव पड़ेगा तो सरकार जो है वह हेल्थ के क्षेत्र में इन्वेस्ट करना शुरू करेगी, गरीबी, भूखमरी जैसी चुनौतियों के निपटने में ही लगी रहेगी और अब संरचनात्मक जो निवेश है उसमें कमी करनी पड़ेगी। क्योंकि अगर हेल्थ सेक्टर में ज़्यादा इन्वेस्ट सरकार करेगी तो किसी दूसरे सेक्टर से कटौती करना पड़ेगा। तो यह स्वाभाविक है कि एक सेक्टर में ज़्यादा इन्वेस्ट करने का मतलब है कि दूसरे सेक्टर में कटौती की जाए, तो अब संरचनात्मक निवेश में कमी एक महत्वपूर्ण कारण हो सकता है, प्रभाव हो सकता है। आपदा राहत खर्च, मानव स्वास्थ्य पर अधिक खर्च करना पड़ेगा, यह हमने यहाँ पर डिस्कस डिस्कस किया ओजोन क्षरण के संदर्भ में। तो यह था ग्लोबल वार्मिंग का आर्थिक प्रभाव, पारिस्थितिकीय प्रभाव। अगला है ग्लेशियर की बर्फ का पिघलना। अभी आप देख सकते हैं कि अभी हाल ही का जो उत्तराखंड की जो घटना घटी, ग्लेशियर की बर्फ का पिघलना, वह ग्लोबल वार्मिंग का एक बहुत बड़ा प्रभाव है। तो आप लेटेस्ट इसे याद रखिए। तो लेटेस्ट क्योंकि आप जब करेंट अफेयर को वहाँ पर आंसर में शामिल करेंगे तो इसका एग्जामिनर पर जो कॉपी चेक करना है उस पर काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा और कहीं ना कहीं जब मार्किंग होगी आपकी तो सकारात्मक इसमें सकारात्मकता देखने को मिलेगी।
Global warming के कारण असामयिक मौसिक मौसमी परिवर्तन देखने को मिल रहा है। ठंड के दिनों में गर्मी का एहसास होना, गर्मी के दिनों में वर्ष वर्षा का होना, वर्षा ऋतु के समय में ठंड का मौसम, ऐसे कई सारे जो कारण हैं वह global warming के प्रभाव से हो रहे हैं और असामयिक मौसमी परिवर्तन देखने को मिल रहा है। ठीक है, बाढ़ सूखा जैसी प्राकृतिक आपदाओं में वृद्धि हो रही है, है ना। एक ही समय में अगर देखा जाए तो अगर भारत में देखें तो एक समय में जब तमिलनाडु जैसे क्षेत्रों में सूखा की स्थिति उत्पन्न होती है, महाराष्ट्र जैसे क्षेत्रों में सूखा की स्थिति उत्पन्न होती है, वहीं बिहार यूपी जैसे कुछ क्षेत्र जो है वह बाढ़ से ढका होता है। तो एक ही समय में एक ही एक ही कंट्री के अंदर <coughs> सॉरी एक ही कंट्री के अंदर बाढ़ और सूखा जैसी स्थितियाँ स्थितियों का सामना करना पड़ता है। अगला है मानवीय प्रभाव। इसका global warming का मानवीय प्रभाव भी पड़ता है। जैसे है मानव स्वास्थ्य व स्वभाव में परिवर्तन होगा। हमने बताया ओजोन क्षरण का एग्जाम्पल दिया। स्किन डिजीज की समस्या उत्पन्न होगी, है ना। जब पराबैंगनी किरणें शरीर को शरीर पर प्रत्यक्ष रूप से पड़ेगी तो शरीर में कई तरह की समस्या उत्पन्न होगी। प्रदूषण की समस्या बढ़ने से मानव शरीर में चिड़चिड़ापन, स्वभाव में चिड़चिड़ापन जैसी स्थिति उत्पन्न होती है। तो यह मानव स्वास्थ्य में परिवर्तन व स्वभाव में भी परिवर्तन देखने को मिलता है। चर्म रोग में वृद्धि होती है, चिड़चिड़ापन जैसी समस्या का सामना करना पड़ता है। तो यह था global warming का प्रभाव। इसके अलावा भी अगर आपके पास प्रभाव से संबंधित पॉइंट्स हैं जो महत्वपूर्ण हैं तो आप इसे यहाँ पर शामिल कर सकते हैं। हमने यहाँ पर सिर्फ एक मॉडल के रूप में डिस्कस किया है, यह आंसर अंतिम आंसर नहीं है। आप इसमें करेक्शन के माध्यम से और, और आप इसे अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। अब देखते हैं कि global warming की जो समस्या है उसे दूर करने के लिए वैश्विक प्रयास जो किए गए हैं उसमें भारत का क्या योगदान है। तो सबसे पहले वैश्विक प्रयास की चर्चा करते हैं। तो global warming के दिशा में जो सबसे पहला गंभीर प्रयास किया गया है वह है क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में किया गया था और उस सम्मेलन में छह प्रमुख ग्रीन हाउस गैस की पहचान की गई और कहा गया कि अगर इन छह प्रमुख ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी ला दी जाती है तो कहीं ना कहीं global warming की जो समस्या है उसमें कमी देखने को मिलेगी और global warming की जो स्थिति है, जो भी टेम्परेचर में जो वृद्धि की स्थिति हो रही है वह जो है वह संतुलित होने की दिशा में हम आगे बढ़ सकेंगे। तो क्योटो प्रोटोकॉल के बाद 2015 ईस्वी में पेरिस संधि, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। पेरिस संधि के दौरान जब विभिन्न राष्ट्रों ने कार्बन कटौती हेतु प्रतिबद्धता व्यक्त की थी। यह पेरिस संधि 2015 ईस्वी में पेरिस में हुआ था और कार्बन कटौती हेतु विभिन्न राष्ट्रों ने प्रतिबद्धता अपनी दर्शाई थी। और यही पेरिस सम्मेलन में भारत और फ्रांस ने अंतर्राष्ट्रीय सोलर अलायंस, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की नींव रखी थी। इसके माध्यम से नवीकरणीय ऊर्जा पर फोकस किया गया था कि और नवीकरणीय ऊर्जा पर फोकस करने का मतलब है पर्यावरण प्रदूषण, ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्याओं से निपटने की दिशा में कदम बढ़ाना। इस पेरिस संधि में भारत ने भी 2030 तक कुल विद्युत उत्पादन का 40 प्रतिशत गैर जीवाश्म ऊर्जा से प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है। साथ ही भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल 2 पर भी हस्ताक्षर किया है। तो आपको याद रखना होगा, यहाँ क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ ईस्वी में संधि हुई थी और भारत क्योटो प्रोटोकॉल 2 का भी हस्ताक्षर करता देश है। और पेरिस संधि के तहत भारत ने कार्बन कटौती हेतु प्रतिबद्धता को दर्शाई थी। 40 प्रतिशत गैर जीवाश्म ऊर्जा को उत्पादन का लक्ष्य रखा था भारत ने। इसके अलावा भारत सरकार के द्वारा जो कार इनिशिएटिव उठाए गए हैं उसमें है जो सबसे महत्वपूर्ण हमने डिस्कस किया कि पेरिस संधि 2015 का परिणाम है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के जरिए नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादन में योगदान। यूएनसीसीडी की कॉप 14 सम्मेलन के दौरान भारत ने जो 2017 ईस्वी में हुआ है, सॉरी 2017 नहीं 2019 ईस्वी में, तो इस दौरान भारत ने 260 लाख हेक्टेयर मरुस्थलीकृत भूमि को हरित आवरण में बदलने की प्रतिबद्धता दर्शाई। और अगर मरुस्थलीकृत भूमि हरित आवरण में तब्दील हो जाएगी तो इससे हरियाली में वृद्धि होगी, वर्षा में वृद्धि होगा और कहीं ना कहीं जो टेम्परेचर है, जो तापमान है, वह संतुलित होने की दिशा में हम आगे बढ़ सकते हैं। तो कॉप फोर्टीन सम्मेलन के दौरान मरुस्थलीकरण की समस्या को दूर करने के लिए भारत सरकार के द्वारा यह इनिशिएटिव उठाया गया। इसके अलावा ग्रीन हाउस प्रभाव को कम करने के लिए उज्ज्वला योजना की शुरुआत की गई। उज्ज्वला योजना के तहत जो बीपीएल लोग हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन, गरीबी रेखा से नीचे जो लोग रह रहे हैं, तो उन्हें प्रति परिवार एक गैस सिलेंडर मुफ्त में प्रदान किया गया। अब अगर जब गांव में लोग लोगों के पास अगर गैस सिलेंडर नहीं होते थे तो वे क्या करते थे, लकड़ी से खाना बनाते थे, उपलों की सहायता से वह खाना बनाते थे। तो ऐसी स्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता था। तो कहीं ना कहीं अब उन कार्बन डाइऑक्साइड गैसों का उत्सर्जन में कमी आ रही है, तो यह यह पर्यावरण प्रदूषण को दूर करने की दिशा में एक बहुत बड़ा कदम साबित हो रही है। तो उज्ज्वला स्कीम को आप जरूर शामिल करिए, उजाला स्कीम को शामिल करिए, एलईडी बल्ब को, को प्रमोट किया जा रहा है। कुसुम परियोजना को आप शामिल करिए। कुसुम परियोजना का मतलब हो गया जो अगर किसान खेती कर रहे हैं तो खेती के साथ साथ सोलर ऊर्जा का भी उत्पादन, सौर ऊर्जा का भी उत्पादन करेंगे। खेत की मेड़ों पर वे सौर सोलर प्लेट को लगा दिया और वहां से एनर्जी को प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसी एनर्जी के जरिए वो खेत में पटवन की सुविधा का विकास कर रहे हैं। तो कुसुम परियोजना है ना, सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन करने की दिशा में सरकार ने कदम उठाए हैं। स्वच्छ भारत अभियान के जरिए कहीं ना कहीं पर्यावरण प्रदूषण जैसी समस्या को दूर करने के लिए भारत सरकार कदम उठा रही है। तो <coughs> सॉरी, ऐसे कई सारे इनिशिएटिव हैं जो भारत सरकार के द्वारा ग्लोबल वार्मिंग की समस्या को दूर करने के लिए उठाए गए हैं।
ये पेज दो बार स्कैन हो चुका है या ऊपर का ही पेज है। इसके अलावा भारत सरकार के द्वारा बी एस सिक्स मानक 2020 ईस्वी से लागू करने की बात की गई है। बी एस सिक्स मानक अभी भारत में इसके पूर्व बी एस चार मानक मौजूद था। बी एस का मतलब होता है भारत स्टेज मानक। अगला है 2022 ईस्वी तक भारत 175 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादन के लक्ष्य प्राप्ति की ओर तेजी से बढ़ रहा है। यानी कि 2022 ईस्वी तक भारत सरकार के द्वारा 175 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादन पर फोकस किया जा रहा है। इसके अलावा केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना की गई है और यह पर्यावरण संबंधी विभिन्न समस्याओं को टैकल करती है, पर्यावरण संबंधी समस्याओं को दूर करने की दिशा में कार्य करती है। तो इस तरह यह कहा जा सकता है कि ग्लोबल वार्मिंग के दुष्प्रभाव को देखते हुए भारत सरकार के द्वारा अनेक प्रयास किए जा रहे हैं। हमने करीब सात से आठ पॉइंट देखा कि भारत सरकार किस तरह से ग्लोबल वार्मिंग जैसी वैश्विक समस्या को दूर करने की दिशा में लगातार इनिशिएटिव उठा रही है, विभिन्न स्कीम चला रही है। उज्ज्वला योजना, उजाला योजना, कुसुम परियोजना, सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन करने की योजना, स्वच्छ भारत स्कीम जैसे कई सारे स्कीम हैं जो भारत सरकार ने इनिशिएटिव लिए हैं। विकसित देशों को भी चाहिए कि वे विकासशील देशों के साथ मिलकर इसे दूर करने के लिए आवश्यक कदम उठाए। यानी कि विकसित और विकासशील देश अगर मिलकर इस समस्या को दूर करने की दिशा में कदम उठाते हैं तो निसंदेह ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्या को दूर तो नहीं किया जा सकता, लेकिन उस पर अंकुश लगाया जा सकता है। सभी राष्ट्रों को अपने राष्ट्रीय हित से ऊपर उठकर इस समस्या को दूर करने की दिशा में आगे आना चाहिए, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्या किसी एक राष्ट्र की समस्या नहीं है, बल्कि यह अंतर्राष्ट्रीय समस्या है। विश्व के सभी देश ग्लोबल वार्मिंग की समस्या से जूझ रहे हैं। अब यहाँ पर यह हमने मॉडल आंसर को डिस्कस कर लिया। अब हम यहाँ पर संक्षेप में आप लोगों के साथ डिस्कस करते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की समस्या को दूर करने के लिए बिहार सरकार के द्वारा क्या-क्या इनिशिएटिव उठाए गए हैं। तो पहला जो सबसे प्रमुख इनिशिएटिव है वह बिहार सरकार के द्वारा जो उठाया गया है वह है जल जीवन हरियाली स्कीम। जल जीवन हरियाली, देखिए जल जीवन हरियाली का जो मेन उद्देश्य है वह हरियाली की जो परसेंटेज है वह 15 से बढ़ाकर 17% करना है। इस जल जीवन हरियाली के तहत लोगों को जागरूक करने के लिए बिहार सरकार के द्वारा 19 जनवरी 2020 ईस्वी को मानव श्रृंखला का आयोजन किया गया था और इस मानव श्रृंखला के जरिए विश्व को यह संदेश दिया गया कि बिहार जैसा छोटा राज्य के लोग भी जल जीवन हरियाली यानी कि हरियाली कार्यक्रम के प्रति इतने जागरूक है, मानव श्रृंखला का आयोजन किए, किया जा रहा है, तो इसका कहीं ना कहीं वैश्विक प्रभाव पड़ेगा और हरियाली मिशन की ओर भारत सहित विश्व के सभी देश इस पर ध्यान देंगे। तो जल जीवन हरियाली का मुख्य उद्देश्य हरित आवरण को बढ़ाना है, वृक्षावरण के क्षेत्र को बढ़ाकर पंद्रह प्रतिशत से बढ़ाकर सत्रह प्रतिशत करना है। तो यह पहला प्रमुख जो है जल जीवन हरियाली। दूसरा जो प्रमुख कार्य बिहार सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं वह है सात निश्चय। सात निश्चय पार्ट टू। सात निश्चय पार्ट टू के तहत दो ऐसे स्कीम है जिसके जरिए ग्लोबल वार्मिंग की समस्या पर कहीं ना कहीं अंकुश लगाया जा सकता है। पहला है स्वच्छ शहर विकसित शहर और दूसरा है स्वच्छ गांव समृद्ध गांव। तो इसमें ऐसा क्या है कि ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्या पर टैकल उसे अंकुश किया जा सकता है। तो इसके तहत जैसे है स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, तो स्वच्छ गांव समृद्ध गांव के तहत सात सात निश्चय योजना के माध्यम से सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने की बात की जा रही है, गांव में स्वच्छता की बात की जा रही है, सिंगल यूज प्लास्टिक के बैन करने की बात की जा रही है, पर्यावरण प्रदूषण पर नियंत्रण करने के लिए इलेक्ट्रिक वाहनों के विकास की बात की जा रही है। तो अगर ये सब, इन सभी स्कीम्स को, इन सभी बातों को अगर सच में कार्य रूप में दिया जाता है तो कहीं ना कहीं ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्या पर अंकुश प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा बिहार सरकार के द्वारा कई ऐसे कार्य किए गए हैं। अगर पिछले तीन वर्षों के बिहार सरकार के आंकड़ा देखें तो पिछले तीन वर्षों के दौरान लगभग साढ़े आठ करोड़ पौधारोपण किए गए हैं। तो इससे कहीं ना कहीं बिहार में हरियाली का वृद्धि हो रहा है, वृद्धि हो रहा है। जो वार्षिक जो वर्षा का जो स्थिति है वह संतुलित हो रही है। तो यह बिहार सरकार के द्वारा ऐसे कई कार्य, ऐसे कई इनिशिएटिव उठाए गए हैं। तो यह आज का हमारा टॉपिक था ग्लोबल वार्मिंग से आप क्या समझते हैं, ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव पर चर्चा हमने किया, ग्लोबल वार्मिंग का संक्षेप में कारण देखा, वैश्विक प्रयास देखें, भारत सरकार के द्वारा किए गए प्रयास देखें और अंत में हमने बिहार सरकार के द्वारा उठाए गए कदम की भी समीक्षा की है। इसके अलावा भी कई सारे पॉइंट्स जो हमने यहाँ पर शामिल नहीं किया क्योंकि वहाँ पर आपको साढ़े तीन से चार सौ शब्दों के अंदर आपको एक प्रश्न का उत्तर लिखना होगा, तो सभी चीज़ों को शामिल नहीं करना हो, लेकिन इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को ज़रूर वहाँ पर शामिल करें। आज <coughs> सॉरी, आज मेरा थोड़ा स्वास्थ्य ठीक है, ठीक नहीं है, इसीलिए मैं थोड़ा ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर पाऊँगा। Thank you.